कि यूटूब चैनल बेडू के के पेटिक संदुगाच कैस आप सम्मीदे की बहुत अच्छोंग है तो दोस्तों आज हम बात करना वाले इंडियन पीमिर लिग दोजर तेस के 30-60-20 मैच के बारे में दुस्ते मैं चुनने वाला है रोयल चैलेंजर्स बैंगलोर और कॉलकत्ता नाइट आइडरस के बीच में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं तो लाइक इन सब्सक्राइब करते चले ताकि हर वीडियो की जनकारी आपको पूरी मिलते रहे तो दोस्तों आगे बढ़ने से प चलता है मैच की ओर यह मैच होना वाला है 26 अपरील को इंडिया टाम के सामके साथ वच के 30 मिट पर यह मैच स्टाट होगी यह मैच खेली जाएगी एमचिन्ना स्वामी स्टेडियम बैंगलोरू इंडिया में अब बात करते हैं दो टीमों का टीम फॉर्म चेक करते हैं इस जहां पांच मैच मेंसा चान मैच हार के आ रही है और एक मैच जीत के आ रही है अगर टीम फॉर्म के ऐकॉर्टिन्ग बात के तो यहां पर बैंगलोर एक मैच से आगे चल रही है होई अगर बात करें दो टीमों का head to head चेक करने last 10 matches में तो जहाँ पर Royal Challenger Bangalore पांच में जीत के आ रही है तो हम इक कोलकत्ता नाइटर आडरेस भी पांच में जीत के आ रही है तो यहाँ पर हम दोग देख सकते हैं कि head to head में लगवक दोनों equally अच्छे form में चल रहे हैं अब आगर बढ़ते हैं जाद देर ना करते हुए दो टीमों का team competition करते हैं last 10 matches में कहका expectation देखने को मिल सकते हैं पहली competition winning percentage की बात का है तो जहां पर bangalore का 60 बरस देखने को मिल रहा है तो इंगाल कत्ता का 40 बरस देखने को मिल रहा है force score की बात के थो बैंगलोरर का 189 रहा है तो इंग ओलकत्ता का 181 सी है स let YOUR score की करते हैं वाद के तो बैंगलोरर का 218 है तो कोलकत्ता का 208 है लोईस स्कोर की बात कें तो बैंगलोर का 123 है तो कोलकत्ता नाइट आड़स का 127 है तो यह नहीं दो कीमों का टीम कंप्रीजन अगर इसके कॉल्डिंग बात कें तो यहां पर लगवा कंप्रीजन में दोनों का इक्वाली फॉर्म देखने को मिल रहा है अगर होई उमिडिटी देखें तो 51 परसेंट रहें तो यह रहें आज का मैच के वेदर की रिपोर्ट परतन चलते हैं पीच की और आज का मैच इस स्पीच पर कैसा होने वाला है इस स्पीच का फॉस्ट इनिंग का वेस्ट कोर की बात करें तो इस स्पीच पे 167 के में भी की रन जा सकती हो हैं अगर सेकें इनिंग की बात करें तो इस स्पीच पे थोड़ी से रन कम सकती है इस पीच पर अभी तक टोटल 88 मैच खिलेंगे हैं जो हड़ एक मैच काफी जबदस हुई है अगर इस पीच पर देखें तो अधिकतर मैच चेस करने वाली टीम ही जीती है सिर्फिच की अगर सरफेस की बात कें तो जोउबी टीम तो जिसके बॉलिंग करती है तो मैच जितने की प्रवोलिटी जादा बन सकती है क्योंकि डिफेंड मेच पर और जिसके हुए बात करते हुं दों टिमों का टीम पर्फॉर्मस देखते हैं तो पहली टिम बंगलोर की बात के तो नो डॉट काफि अच्छे फॉर्म में आ चुकी है और स्टार्ट पके तो स्टार्ट आप में कुछ खास पर्फॉर्मस देखने को नहीं मिल रहा थी वहीं अगर पिछले दो-तीन मैच की बात करें तो दो-तीन मैच में बैटिंग अब बॉलिक दोनों का कमिनिशन जब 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 देखने को मिल रहा है वहीं अगर दूसरी टीम कोलकत्ता नाइट डाइडर्स की बात करें पिछले मैच में कुछ खास परफॉर्मस नहीं करके आ रहे हैं तो उमीद है कि इस मैच में काफी अच्छा परफॉर्म करें दोनों टीम एक दूसरे को काफी अच्छे बीट भी कर सकते हैं अब आगे पढ़ते हैं स्पेक्टेट एक विकेट बॉलस के फेवर में रहें वहीं बैट एसरे करेंगे बिरियेबल पॉंस पर चलते हैं दो टीमों की की प्लेइस की बात करते हैं तो पहरी टीम रॉयल चलेंजर बैंगलोर के की प्लेइर के बात करें तो फैब डू प्लेइस ब्यार्ट कोली दिनेश कार्थिक मौंमद सिराज वहीं दूसरी टीम कोलकत्तन आइड़ाजस के की प्लेइर की बात करें तो जेसन रॉय एंड्रेज असल डेविड वाइस तु क्या लगता है अपने भीव को कमेंज सकते हैं और जाने से पहले दूस्तों लाइक से और सब्सक्राइब करना ना बूलें बने लिए मैंज चैनल के साथ ओके कैज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में